Haryana की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें S T V Haryana news.
Social distancing जरूरी भी है और मजबूरी भी है। सरकार ने लॉकडाउन पार्ट तीन में छूट दी है, कई रियायतें दी हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि लोग नियमों का उल्लंघन करें। प्रदेश के कई जिलों से ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं जो परेशान करने वाली हैं। देखिए वो तस्वीरें इस रिपोर्ट में।
सरकार ने लॉकडाउन में छूट क्या दे दी, लोगों के मन में कोरोना का डर ही खत्म हो गया। लोग अपना कर्तव्य भी भूल गए। Sirsa में इसका नजारा देखने को मिला। लॉकडाउन में ढील के बाद मोबाइल की दुकानें खुल गई, लेकिन वहां सोशल डिस्टेंसिंग का मजाक बन गया। मोबाइल दुकानों में लोगों की भीड़ जुट गई। न किसी को सामाजिक दूरी का ख्याल रहा, न ही मास्क लगाने का। ऐसा लगा जैसे लोगों ने कोरोना को मात दे दी हो। हालांकि प्रशासन द्वारा खासतौर पर हिदायत दी गई है कि दुकानदार सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करवाएं, अन्यथा उनकी परमिशन रद्द कर दी जाएगी और लॉकडाउन के दौरान पुनः दुकान खोलने की इजाजत नहीं मिलेगी। लेकिन इसके बावजूद दुकानदार इससे बेपरवाह दिखे और सोशल डिस्टेंसिंग महज मजाक बनकर रह गया। नारनौल में भी प्रशासन के आदेशों का दुकानदारों पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। व्यापारियों को दुकान खोलने के लिए सुबह आठ बजे का समय दिया गया था, लेकिन कुछ व्यापारी आठ बजे से पहले ही दुकान खोलकर बैठ गए। इनके अलावा भी उन दुकानदारों ने भी अपने दुकान खोल दिए जिन्हें अभी परमिशन नहीं मिली थी। सब्जी दुकानदार भी नियमों की धज्जियां उड़ाते दिखाई दिए। सब्जी बेचने वालों ने न मास्क लगाए थे न ही ग्लव्स। बाजारों में भी भीड़ देखने को मिली।
लॉकडाउन थ्री में राज्य सरकार और जिला प्रशासन द्वारा नियमों को बनाते हुए मार्केट खोला गया ताकि व्यापारियों के जो व्यापार है वो चल सके, आर्थिक तंगी जो आज देश जूझ रहा है उससे कुछ बचाव हो सके। लेकिन वहीं लॉकडाउन थ्री में जब नियमों को बनाया गया और नियमों को लागू किया गया तो वहां उसकी धज्जियां भी उड़ती नजर आई, क्योंकि बाजार के अंदर जिस तरीके से हम देखा, आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाएंगे कि किस तरीके से बाजार में जो है लॉकडाउन की धज्जियां उड़ी। एक दुकान पर आठ आठ आदमी, जैसा कि सरकार के निर्देश हैं कि पांच से ज्यादा व्यक्ति इकट्ठे नहीं हो सकते, बावजूद उसके आ, काफी संख्या में लोग एक साथ एकत्रित हो रहे थे। ना सोशल डिस्टेंसिंग की जो है परवाह थी लोगों की, ना दुकानदारों के मुंह के ऊपर मास्क नजर आया। वाहन चालकों का ही नहीं, दुकानदार जिनको छूट दी गई वो भी इसमें लापरवाही बरत रहे हैं। अब ध्यान रहे, कहीं जो ये राहत सरकार ने दी है ये कहीं आफत ना बन जाए जनता के लिए। नारनौल से कैमरा पर्सन परवीन लखेरा के साथ मनोज गोस्वामी की खास रिपोर्ट।
लॉकडाउन पार्ट तीन में शर्तों के साथ छूट दी गई है, लेकिन लोगों को बस छूट याद है और शर्त और अपना फर्ज वो भूल गए हैं। रतिया में भी प्रशासन के आदेशों को लोग ठेगा दिखाते नजर आए। रतिया में वाहनों को बाजारों के अंदर प्रवेश करने की इजाजत नहीं थी, न ही दोपहिया वाहनों को दुकान के बाहर पार्क करने की इजाजत। लेकिन इन सब के विपरीत बाजार में वाहनों की कतार लग गई और लोग धड़ल्ले से अपने वाहन पार्क करने लगे। रोहतक में भी लॉकडाउन महज मजाक बनकर रह गया। जैसे ही लोगों को छूट की सूचना मिली, बाजारों में भीड़ इकट्ठी हो गई। दुकानदारों ने भी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करवाया और भीड़ लगातार आम दिनों की तरह बढ़ती रही। एक दुकानदार ने तो हमारे कैमरे को देखकर अपने ग्राहकों को ही वापस भेज दिया। जब दूसरे दुकानदार से इस बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि लोग समझाने के बाद भी नहीं मान रहे हैं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं।
जैन साहब, आपने ये इतने सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं कर रहे हैं, आप लोग इनको रोक नहीं रहे?
करवा रहे हैं भाई साहब, दो आदमी लगाए हुए हैं। ये देखो, ये लगा हुआ है एक आदमी, इसकी तरफ कैमरा दिखा दो, पीला पहन ले रहा है हाथ में, ये इसीलिए लगाया हुआ है। पीछे हो भाई, पीछे हो, भाई ये करा रहे हैं भाई साहब, चिल्ला रहे हैं सुबह से, गला खराब हो रहा है चिल्ला चिल्ला के।
तो फिर ये मान नहीं रहे क्या?
बिल्कुल भी नहीं मान रहे जी, सब कह कह के रिक्वेस्ट करके दो आदमी स्पेशल लगाए हुए बाहर।
हालांकि इन सब के बाद प्रशासन लोगों से लगातार अपील कर रहा है कि वो सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें। रोहतक के उपायुक्त ने भी लोगों से अपील की है कि लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, क्योंकि यह छूट सरकार द्वारा दी गई है, न कि Corona Virus ने लोगों को यह छूट दी है।
भी ये सारी शॉप्स एक्टिविटीज जब चलेंगी, जब ये हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एम एच ए की गाइडलाइन जिसके मुताबिक सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क बिना लगाए कोई बाहर नहीं निकलेगा, अपनी शॉप्स को दिन में दो बार सैनिटाइज करेंगे और जो एम एच ए की गाइडलाइन है कि जो लेबर और सेलर जो दुकानों की परिभाषा पचास गज से कम की है उनमें एक आदमी काम करेगा, आपका सौ तक है दो करेगा, दो सौ तक तीन करेगा, मैक्सिमम तीन लोग काम करेंगे। कि ये छूट हमारी सरकार ने दी है, बीमारी ने कोई छूट नहीं दी है। अपनी सावधानी में सावधानी रखें, सावधानी बरतें। इसकी मैं ये अपील करूंगा कि जिलावासी हमारी जो सरकार ने और एम एच ए ने जो छूट दी है उस छूट के मद्देनजर छूट को भी सोशल डिस्टेंसिंग और दिए गए नॉर्म्स के मुताबिक और जो लॉकडाउन की अदर कंडीशंस है उनको ठीक प्रकार से पालना करें ताकि हम कोरोना से बचे रहें।
तो ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर इस तरह हम इस जंग को कैसे जीतेंगे। लॉकडाउन का मकसद कोरोना के चक्र को तोड़ना था, लेकिन अर्थव्यवस्था की गाड़ी भी चलती रहे, इसलिए सरकार ने लॉकडाउन तीन में छूट दी है। शर्तों के साथ जोन के हिसाब से ये छूट दी गई है, लेकिन इस तरह सोशल डिस्टेंसिंग और आदेशों का उल्लंघन करना भारी पड़ सकता है। कोरोना के खिलाफ जंग में हम कमजोर पड़ सकते हैं। Haryana News भी आपसे अपील करता है कि घरों में ही रहें, ज्यादा जरूरी हो तभी बाहर निकलें।